Bihar Board ने inter admission के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू कर दी है, तो बिल्कुल ध्यान से मैं ऑनलाइन करके आपको बताने जा रहा हूँ कैसे आपको ऑनलाइन करना है। सबसे पहले आपको अपना कॉमन प्रोस्पेक्टस भी यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और एक बार उसे पढ़ लेना है कि क्या दिशा निर्देश दिए गए हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर डाउनलोड पहले कर चुका हूँ, तो एक बार आप मैं आपको डाउनलोड करके थोड़ा सा दिखा देता हूँ। इसी प्रोस्पेक्टस के तहत जो है वो आपको यहाँ पे एडमिशन जो है वो लेना है 2023 और 25 के सेशन में। तो आइए जानते हैं कैसे आपको ऑनलाइन करना है। फुल स्टेप देखेंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी प्रक्रिया बताई जा रही है ताकि आपको फॉर्म मिस्टेक थोड़ा सा भी ना हो और जो भी फॉर्म भरे वो आपका सही सटीक भरा जाए, क्योंकि 17 मई से लेकर 26 मई तक ही आप ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके बाद जो है ऑनलाइन की प्रक्रिया जो है समाप्त कर दी जाएगी। 17 मई से लेकर 26 मई, देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि इतना दिन तक आप जो है ऑनलाइन कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे ऑनलाइन करना है, पूरी प्रक्रिया देखेंगे, फोटो अपलोड भी कैसे करना है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दे, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर ले ताकि एक भी अपडेट आपसे मिस ना हो जाए। करने के लिए सबसे पहले गूगल में आके आपको बिहार हेल्प सर्च करना है और बिहार हेल्प डॉट इन पर आपको जाना है। ठीक है, बिहार हेल्प डॉट इन पर जाएंगे और यहाँ पे सबसे नीचे की ओर जाएंगे तो यहाँ पे आपको एडमिशन का सेशन मिलेगा। ठीक है, मोबाइल को बाइट करके देखेंगे तो यहाँ पे आपको एडमिशन का सेशन मिलेगा। 11th admission 2023-25 का सेशन आपके सामने खुलकर सामने आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो दिशा निर्देश है यहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं और इसका लिंक जो है वो आपका नीचे दिया गया है। ठीक है, जिस लिंक पे क्लिक करके आप जो है डायरेक्ट यहाँ पे ऑनलाइन कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं कैसे आपको ऑनलाइन करना है। मैं यहाँ पे खुद आपको ऑनलाइन करके यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। आप यहाँ से प्रोस्पेक्टस भी अपना यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी बताया था, और ऑफिशियल वेबसाइट पे डायरेक्ट यहाँ पे आप पहुँच सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पे क्लिक करेंगे तो ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा, जहाँ से आपको ऑनलाइन की प्रक्रिया जो है वो आपकी संपन्न होगी। अब देखेंगे यहाँ पे आपका पिछले साल का कटअप भी देखने को मिलेगा कि पिछले साल का क्या कटअप रहा था। 2022 में जो पहला मेरिट लिस्ट था उसका क्या कटअप रहा था। अपने कॉलेज में आप एक बार कटअप जो है वो यहाँ से देख लेंगे। ठीक है, उसके बाद ही आप जो है आवेदन करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा first selection cut off percentage mark stream wise, कि आपके कॉलेज में क्या कटअप रहा था डिस्ट्रिक्ट का। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे अरवल डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद सर्च करके यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। जब अरवल डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे देखेंगे साइंस स्ट्रीम से आपको सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा, कहाँ कितना कटअप था, आर्ट्स कॉमर्स। ठीक है, तो आप जो है अपने अपने डिस्ट्रिक्ट का जो भी आपका स्कूल कॉलेज है इस तरीके से सर्च कर लेंगे। जैसे देखिए यहाँ पे आ, देखा जाए अरवल में तो इंटर इस स्कूल में जो है साइंस में 65 कटअप गया था, 65%। कौन सी जाति का, सामान्य में 65 गया था।
ठीक है। उसके बाद 40 परसेंट ओ बी सी में, ठीक है, एस सी एस टी में 45 परसेंट कटअप गया था, यानी ये आपका मैट्रिक का मार्क्स का कटअप है। तो इस तरीके से आप अपना कटअप देख लेंगे और उसी स्कूल कॉलेज का चयन करेंगे जहां पे कटअप थोड़ा कम रहता है, अगर आपके मार्क्स कम है तो, ठीक है। राइट हैंड साइड में यहाँ पे आपको जो है कटअप आपका दिखेगा, ये जनरल वालों का है, ये ओबीसी वालों का है और ये एस सी एस टी वालों का है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप जो है अपना आ, अपने डिस्ट्रिक्ट का कटअप यहाँ पर सबसे पहले आपको देख लेना है, नहीं तो बिना देखे आपको ऑनलाइन नहीं करना है, ठीक है। तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट का ही कटअप देखना है, नीचे आपका सेकंड मेरिट लिस्ट का आएगा, तो सेकंड मेरिट लिस्ट का कटअप अभी आपको नहीं देखना है। अब यहाँ पे बताएंगे आपको ऑनलाइन कैसे करना है।
इस तरीके का पेज खुलेगा और आपको नीचे की ओर जाना है। नीचे की ओर जाएंगे और यहाँ पे देखिए सब डिटेल दिया गया है, आपको एक ब्लैक ऑप्शन पे टिक आउट कर लेना है। देखिए रेट लिखा गया है साढ़े तीन सौ रुपये आपका ऑनलाइन चार्ज लग रहा है। आप खुद से कीजिए और सिर्फ और सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपये लगेगा। पेमेंट जो है आप डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं या यूपीआई मेथड से भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ यूपीआई मेथड से करूँगा, आपको जो अच्छा लगे आप उससे कर सकते हैं या एसबीआई के थ्रू भी कर सकते हैं, किसी बैंक के थ्रू कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ब्लैक यहाँ पे टिक आउट कर लेना है, मैंने ऊपर निर्देश पढ़ लिया है, उस पर टिक आउट करना है और यहाँ पे ऑनलाइन के लिए क्लिक कर देना है, ठीक है। इस तरीके से टिक आउट कर लेंगे वहाँ पे और यहाँ पे ब्लू कलर पे आप क्लिक कर लेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने फॉर्म भरने का निर्देश आ जाएगा। यहाँ पे आपको बोर्ड का चयन कर लेना है कि आप किस बोर्ड से मैट्रिक पास किए हैं। तो बोर्ड आपका यहाँ पे मैंने Bihar Board सेलेक्ट कर लिया है। अब Bihar Board से है तो Bihar Board करेंगे, सीबीएसई से है तो सीबीएसई करेंगे, यानी जिस बोर्ड से आपने एग्ज़ाम पास किया है उस बोर्ड को आपको यहाँ पे चयन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको पासिंग ईयर कि आप किस साल जो है आप मैट्रिक दसवीं उत्तीर्ण किए हैं, वो पासिंग ईयर आपको डाल लेना है। वार्षिक परीक्षा सेलेक्ट कर लेना है अगर आप वार्षिक परीक्षा दिए हैं तो, नहीं तो कंपार्टमेंटल। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद रोल को रोल नंबर डाल लेना है और यहाँ पे एप्लीकेंट्स नेम डाल लेना है, ठीक है। फादर्स नेम, मदर्स नेम, तो सब मैं यहाँ पे डालकर आपको दिखाता हूँ। उसके बाद चूज फाइल आपको अपना फोटो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो आइए मैं एप्लीकेंट्स नेम डाल देता हूँ, फादर्स नेम डाल देता हूँ, सब कुछ फिल करके आपको एक बार यहाँ पे दिखाता हूँ। और पेमेंट कैसे करना है सब कुछ यहाँ पे दिखा रहा हूँ, कॉलेज सेलेक्ट कैसे करना है, ठीक है। तो ध्यान से आपको एप्लीकेंट नेम यहाँ पे डालना है, स्पेलिंग बिल्कुल सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से आपको सब कुछ डाल लेना है। एप्लीकेंट नेम मैंने डाल लिया है राकेश कुमार, सतीश प्रसाद, निभा देवी, इस तरीके से कैपिटल लेटर में डालना है। कितना मार्क्स यहाँ पे है आपका, फुल मार्क्स आपका 500 है तो 500 रहने देंगे, ठीक है। उसके बाद कितना मार्क्स आपने प्राप्त किया है तो यहाँ पे मैंने 340 मार्क्स यहाँ पे फिल कर दिया है, ठीक है, जितना आपको मैट्रिक में नंबर आया है। उसके बाद आप विद्यालय का नाम यहाँ पे डालेंगे कि आपने किस विद्यालय से परीक्षा उत्तीर्ण की थी, विद्यालय का नाम है, उसके विद्यालय का पता है, विद्यालय किस ज़िला में है, कब विद्यालय में आप एडमिशन लिए थे, ठीक है। अगर आपका बैक चल गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, जिस साल एडमिशन लिए है उसी साल डालना है, ऐसा नहीं कि एक साल बैक है तो आप सही करके डाल दीजिएगा, ऐसा नहीं कीजिए। यहाँ पे आपको मेल सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद जिस धर्म के है उसके धर्म को सिलेक्ट करना है। ब्लड ग्रुप आपको डाल लेना है कि ब्लड ग्रुप आपका क्या है, नहीं पता है तो ब्लड ग्रुप छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। स्टेट यहाँ पे फिर भर लेना है, आपका एड्रेस जो है वो बिहार का एड्रेस तो बिहार का एड्रेस आप अपना डाल देंगे, ठीक है। फुल एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है, ग्राम पंचायत, ठीक है, पिन कोड सब कुछ यहाँ पे डाल लेना है इस तरीके से, जैसे मैं यहाँ पे बता रहा हूँ इस तरीके से आप पिन कोड भी डाल लेंगे, ठीक है, प्रखंड वगैरह सब कुछ आपको डाल लेना है। अब यहाँ पे देखिए आपको ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर डालने का ऑप्शन आएगा, तो फ़ोन नंबर यहाँ पे डाल लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं ब्लर कर दिया हूँ ताकि फ़ोन नंबर पे क्या होता है दिक्कत हो जाती है, ठीक है। सब कुछ मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, ईमेल आईडी डाल रहा हूँ, सब कुछ यहाँ पे मैं डाल रहा हूँ ताकि आपको इस तरीके से आपको भी डाल लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे जाइएगा तो आपको जाति सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा कि आप जनरल हैं, एससी हैं, एसटी है, तो जो भी आपका जाति है वो उस पर आप क्लिक कर लेंगे। जनरल वाले जनरल पे क्लिक करेंगे, जो आपका जाति है ओबीसी है तो ओबीसी क्लिक करेंगे, ठीक है। बीसी का ऑप्शन आएगा, ओबीसी का नहीं आएगा, बीसी का ऑप्शन आएगा तो बीसी पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। दिव्यांग है तो दिव्यांग, नहीं है तो नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। सब कुछ इस तरीके से फिल कर लेना है जैसे जैसे जो मांगा जा रहा है। जिस ज़िले में एडमिशन लेना है अब उस ज़िले का नाम, क्या आपको एडमिशन कहाँ लेना है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे मेन हो जाता है। यहीं पे कॉलेज चूज करने का, देखिए 10 कॉलेज आपको न्यूनतम चूज करने हैं, मैक्सिमम 20 कॉलेज। तो यहाँ पे 10 कॉलेज मैं आपको चूज कर लेता हूँ, 20 कॉलेज बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो 10 कॉलेज ही यहाँ पे चूज कर लेता हूँ। आर्ट्स साइंस कॉमर्स, तो साइंस में एडमिशन लेना है तो मैं यहाँ पे साइंस सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे यस या नो पे क्लिक करना है, ठीक है। अदर कॉलेज, क्या आप अन्य कॉलेज या विकल्प चाहते हैं तो आप या यस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन हो गया, अब दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि दूसरा कौन सा जिला है, कौन सा कॉलेज है। इस तरीके से टोटल आपको 10 कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दूसरा मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, आप अपने ज़िले के अनुसार सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। ये पहला चॉइस हो गया, नीचे जाऊंगा तो दूसरा चॉइस करेंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे तीसरा चॉइस में डाल रहा हूँ, थर्ड चॉइस मेरा क्या है। इस तरीके से टोटल आपको कॉलेज का चयन कर लेना है, ठीक है। देखिए ग्यारहवां विकल्प, सभी में यस पे आप क्लिक कर लेंगे। आप चाहें तो 20 विकल्प भी डाल सकते हैं, 20 विकल्प का यहाँ पे ऑप्शन है, ठीक है। तो जितना विकल्प आप चाहें इतना कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको, ठीक है, आ, सब कुछ मैं यहाँ पे डाल लिया हूँ। तो आवेदन शुल्क साढ़े तीन सौ रुपया है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कीजिएगा तो जो भी आप फॉर्म भरे हैं वो खुलकर सामने आ जाएगा। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है, ठीक है। कंफर्म करने के बाद लिखा हुआ है क्या वेरीफाई किया, तो आप यस पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आपका पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे मैंने 10 कॉलेज सेलेक्ट किया है, 10 कॉलेज का नाम यहाँ पे शो हो रहा है और उसके बाद डायरेक्ट पेमेंट का थोड़ा सा वेट करना होगा। अब देखिए यहाँ पे ओटीपी डालने का ऑप्शन आएगा, जैसे ही पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो ओटीपी आपकी एक मोबाइल पे भेजा जाएगा। देखिए 300 सेकेंड का टाइम देता है, उसके अंदर आपको ओटीपी डाल लेना है, नहीं तो फिर रिफ्रेश हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सब कुछ यहाँ पे डाल का ऑप्शन आ गया है, जैसे ही ओटीपी डालेंगे। अब यहाँ पे पेमेंट कैसे कि पे कीजिएगा वो आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो मैं एसबीआई से पे कर रहा हूँ तो यहाँ पे उस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग सकते हैं, यहाँ पे कैंसिल बिल्कुल नहीं कीजिएगा, नहीं तो पेमेंट फंस जाएगा। रिफ्रेश भी नहीं करना है आपको, ठीक है। जितना देर टाइम लगेगा टाइम एकदम ले लेना है और उसके बाद पेमेंट यहाँ पे कर देना है, ठीक है। आप यूपीआई से भी पे कर सकते हैं, एसबीआई ब्रांच पेमेंट या इंटरनेट बैंकिंग से भी पे करते हैं, ठीक है। तो यूपीआई से पे कीजिए, सबसे अच्छा रहेगा, आराम से पेमेंट हो जाएगा। अगर यूपीआई से पेमेंट फंसता भी है तो पेमेंट वापस आसानी से आ जाता है। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप यूपीआई से पे करें और इंटर यूपीआई आईडी आपको यहाँ पे डाल देना है। पे नाउ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके फ़ोन पे पे या पेटीएम पे नोटिफिकेशन जाएगा और वहाँ से आप पे पे क्लिक करके आपका पैसा उतना डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है। कोई अलग से चार्जेज भी नहीं लेंगे भीम यूपीआई से कीजिएगा तो। अब यहाँ पे वापस बैक आके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन कीजिएगा तो आप जो फॉर्म भरे हैं, ठीक है, पेमेंट करने के बाद वो आपको दिखने लगेगा और यहाँ से आप अपना स्टेटस देख पाएंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे लॉगिन कीजिएगा सब कुछ जो आपका पासवर्ड है वो आपकी ईमेल आईडी पे चला गया होगा, ठीक है, क्योंकि आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, सब कुछ ईमेल आईडी मोबाइल नंबर पे चला गया है। तो वो आईडी पासवर्ड कैप्चा कोड डालकर देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपका खुलकर सामने आ जाएगा। मैंने राकेश कुमार का फॉर्म भरा, अब देखिए ये खुलकर सामने आ गया है सब कुछ, यहाँ पे ईमेल आईडी वगैरह इस तरीके से आपका आ जाएगा। और जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगा, देखिए जो 10 कॉलेज सेलेक्ट किए थे वो भी 10 कॉलेज यहाँ पे दिख रहा है। और जैसे ही आपका मेरिट लिस्ट आएगा यहीं पे आपको दिखेगा आपने पेमेंट कितना किया है वो भी नीचे की ओर दिखेगा, ठीक है। तो मेरिट लिस्ट आने के बाद आपको अपने कॉलेज में आ, जाना होगा, एडमिशन लेना होगा। उसके लिए इंटीमेशन लेटर डाउनलोड करने का ऑप्शन आता है, तो वहाँ पे थ्री डॉट पे सेलेक्ट कीजिएगा तो यहाँ पे देखिएगा fee payment, print, CAF, option preference, ये सभी का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ से आप जो है इंटीमेशन लेटर भी डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो सारी जानकारी यहाँ पे दे दी गई है। मेरिट लिस्ट आने पे मेरिट लिस्ट कैसे डाउनलोड होगा वो भी आपको इसी चैनल पे लाइव बताया जाएगा। तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दे और अपने मोबाइल से घर बैठे ऑनलाइन करें।
तो यहाँ पे मैंने एक डेमो दे दिया है और इस डेमो के तहत आप वीडियो देखकर आप आराम से फटाफट ऑनलाइन कर सकते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।